तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Free Education में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हमने भारत के राष्ट्रीय प्रतीकों से संबंधित 25 महत्वपूर्ण प्रश्नों को सम्मिलित करा है। तो दोस्तों इनको हम हल करेंगे। तो सबसे पहले आप वीडियो को लाइक कर दीजिए तथा साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन जरूर दबा लीजिए, ताकि जब भी मैं नया कोई वीडियो डालता हूँ तो आपको सबसे पहले उसका नोटिफिकेशन मिल जाए। तो चलिए फटाफट से एक एक करके शुरू कर लेते हैं। पहला क्वेश्चन है, भारत के राष्ट्रीय ध्वज की लंबाई एवं चौड़ाई का अनुपात क्या है? भारत का जो राष्ट्रीय ध्वज है उसकी लंबाई और चौड़ाई का आपको अनुपात बताना है। आप वीडियो को पॉज करके अपना आंसर कमेंट कर सकते हैं। इसका सही आंसर है नंबर बी तीन अनुपात दो। देखिए लंबाई एवं चौड़ाई का अनुपात पूछा है तो तीन अनुपात दो है, कंफ्यूज नहीं होना है। कई बार चौड़ाई एवं लंबाई का अनुपात पूछ पूछता है तो क्या हो जाएगा, दो अनुपात तीन हो जाएगा। लेकिन लंबाई एवं चौड़ाई का अनुपात क्या है, तीन अनुपात दो। तो हमें याद रखना है लंबाई कितनी है तीन और चौड़ाई कितनी है दो। तो ये अनुपात कैसा भी पूछ ले आप आसानी से बता पाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है नंबर सेकंड, भारत के राष्ट्रीय ध्वज के मध्य में बने धर्मचक्र का रंग क्या है? जो भारत का राष्ट्रीय ध्वज है उसके जो मध्य में एक चक्र बना होता है जिसको धर्मचक्र या अशोक चक्र के नाम से जानते हैं, उसका रंग पूछा गया है कि उसका रंग क्या है। तो इसका सही आंसर है नंबर बी गहरा नीला। देखिए जो अशोक चक्र या धर्म चक्र बना होता है उसका रंग क्या होता है, गहरा नीला। तो याद रखना है नीले में भी कौन सा, गहरा नीला, क्योंकि ऑप्शन इस प्रकार से आते हैं समुद्री नीला, गहरा नीला, हल्का नीला। तो हमें याद रखना है कैसा है, गहरा नीला। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, नंबर थर्ड क्वेश्चन है, भारत के राष्ट्रध्वज के चक्र में कितनी तीलियां होती हैं? जो बीच में हमारा राष्ट्र चक्र होता है उसमें कितनी तीलियां होती हैं आपको बताना है। बिल्कुल सरल है। देखिए यहाँ पर जितने भी क्वेश्चन सेलेक्टेड हुए हैं उसमें से कुछ क्वेश्चन बहुत सरल हैं, लेकिन कुछ क्वेश्चन ऐसे हैं जो थोड़े से कठिन हैं और बार-बार एग्जाम में पूछे जाते हैं और पूछे जाने की पूरी पूरी संभावना है। तो आप वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिए ये सोचकर कि यहाँ पर बहुत सरल क्वेश्चन है। आगे आपको धीरे-धीरे कठिनाई की ओर बढ़ते जाएंगे तो कुछ क्वेश्चन आपको कठिन भी मिलेंगे और आपको पढ़ने में मज़ा भी आएगा। तो आपको तीलियों की संख्या बताना है। सभी को नॉर्मली पता है कि कितनी तिलियां होती हैं, चौबीस तिलियां होती हैं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा नंबर डी। और यहाँ पर जो चौबीस तिलियां होती हैं ये मनुष्य के चौबीस गुणों को बताती हैं। जैसे जो पहली तिलिया है, तीली है, वो बताती है मनुष्य के संयम गुण को। तो इस प्रकार से चौबीस तिलियां मनुष्य के चौबीस गुणों को बताती हैं। क्लियर। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं नंबर फोर्थ क्वेश्चन है, स्वतंत्र भारत के राष्ट्रीय ध्वज का डिजाइन किसने बनाया था? जो राष्ट्रीय ध्वज है उसका डिजाइन तैयार किसने किया था?
वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हमेशा पूछा जाता है। इसका सही आंसर है नंबर डी पिंगली वेंकैया। तो जो राष्ट्रध्वज है इसका डिजाइन तैयार किया था पिंगली वेंकैया ने। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, नंबर पांचवा हमारा क्वेश्चन है, भारत का राष्ट्रगान है। आपको बताना है कि भारत का राष्ट्रगान क्या है। बिल्कुल सरल है, बिल्कुल इजी है, तो आप इसको स्किप कर सकते हैं। तो इसका सही आंसर है नंबर सी जनगणमन। भारत का राष्ट्रगान क्या है? जनगणमन, सभी को पता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, नंबर छठा क्वेश्चन है, भारत के राष्ट्रगान के रचयिता कौन है? भारत का राष्ट्रगान है जनगणमन, तो उसके रचयिता कौन है? तो इसका आंसर हो जाएगा नंबर बी रविन्द्रनाथ टैगोर। देखिए जो रविन्द्रनाथ टैगोर जी हैं उसने उन्होंने भारत का राष्ट्रगान जनगणमन तो लिखा ही है, लेकिन इसके अलावा जो बांग्लादेश का राष्ट्रगान है अमार सोनार बांग्ला, बांग्लादेश का राष्ट्रगान है वो भी रविन्द्रनाथ टैगोर जी ने लिखा है। तो ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि बांग्लादेश का जो राष्ट्रगान है अमार सोनार बांग्ला वो किसने लिखा। इसके साथ ही श्रीलंका का राष्ट्रगान लिखने में भी रविन्द्रनाथ टैगोर का बहुत ही बड़ा योगदान है। तो तीन देशों का राष्ट्रगान उन्होंने लिखा है, एक बांग्लादेश, इंडिया और श्रीलंका। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, नंबर सातवां क्वेश्चन है, राष्ट्रगान जनगण मन सर्वप्रथम कब और कहाँ गाया गया? ये वेरी इंपॉर्टेंट है, कब गाया गया और कहाँ गाया गया। तो इसका सही आंसर है नंबर ए 1911 में कलकत्ता में गाया गया था और कलकत्ता में कांग्रेस का अधिवेशन था। और डेट भी हमें याद रखना है 27 दिसंबर 1911 को कलकत्ता में कांग्रेस का अधिवेशन था, उसमें यह गाया गया था। और पूछा जाता है कि संविधान सभा ने जनगण मन यानी कि राष्ट्रगान को कब मान्यता प्राप्त की या फिर कब अपनाया, तो ये भी हमें डेट याद रखना है 24 जनवरी 1950 को। ठीक है, 24 जनवरी 1950 को संविधान सभा ने राष्ट्रगान को अपनाया था। ठीक है, तो पहली बार कब गाया गया और कहाँ गाया गया, तो 1911 के कांग्रेस के कलकत्ता अधिवेशन में 27 दिसंबर 1911 को। संविधान सभा ने कब अपनाया, 24 जनवरी 1950 को। सभी चीज़ें हमें याद रखना है और यहीं से कोई एक ना एक क्वेश्चन बनता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, नंबर आठवां क्वेश्चन है, भारत के राष्ट्रगान जनगण मन को संपूर्ण रूप से गाने में कितना समय लगता है? सभी को पता है कितना समय लगता है, बावन सेकंड। तो इसका सही आंसर हो जाएगा नंबर बी बावन सेकंड। लेकिन आपको याद रखना है कि पूरे गान में जनगण मन जो गान है उसके पूरे गान में पांच पद होते हैं, तो ये पद भी पूछ सकता है, पदों की संख्या कितनी होती है, पांच होती है। क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, नंबर नौवां क्वेश्चन है, भारत का राष्ट्रगीत। अभी तक हम राष्ट्रगान के बारे में देख रहे थे, अगला क्वेश्चन है भारत का राष्ट्रगीत क्या है? सभी को पता है वंदे मातरम। तो इसका सही आंसर हो जाएगा number D Vande Mataram. Next question देख लेते हैं, नंबर दसवां क्वेश्चन है, भारत के राष्ट्रगीत के रचयिता कौन है? भारत के जो राष्ट्रगीत है वह किसने लिखा? तो इसका सही आंसर है नंबर ए, बंकिम चंद्र चटर्जी। ठीक है, और बंकिम चंद्र चटर्जी ने जो राष्ट्रगीत लिखा है यह संस्कृत और बांग्ला दो भाषाओं का भाषाओं का मिश्रित रूप है, संस्कृत और बांग्ला। तो ये भी हमें याद रखना है, ये भी पूछ सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, नंबर ग्यारह क्वेश्चन है, भारत के राष्ट्रगीत के गायन की अवधि क्या है? अभी तक हमने राष्ट्रगान की अवधि पढ़ी है बावन सेकंड, अब आपको बताना है कि राष्ट्रगीत की अवधि क्या है। तो इसका सही आंसर है नंबर सी, पैंसठ सेकंड या फिर एक मिनट पाँच सेकंड। क्लियर, तो ये चीज़ आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, नंबर बारह क्वेश्चन है, भारत के राष्ट्रगीत वंदे मातरम सर्वप्रथम कब और कहाँ गाया गया? तो ये भी इंपॉर्टेंट है, ये भी पूछा जाता है कि भारत का जो राष्ट्रगीत है सबसे पहले कहाँ गाया गया था और कब गाया गया था। ठीक है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा नंबर बी, अठारह सौ छियानवे। और ये भी कलकत्ता अधिवेशन में, कांग्रेस का अधिवेशन था और कहाँ था? कलकत्ता में ही गाया गया था। ठीक है, और यदि हम बात करें राष्ट्रगीत के प्रथम गायक कौन थे, तो ओमकारनाथ ठाकुर। राष्ट्रगीत के जो प्रथम गायक थे वो कौन थे? ओमकारनाथ ठाकुर। और पूछता है कि राष्ट्रगीत जो हमारा है वंदे मातरम, उसका अंग्रेजी में अनुवाद किसने किया? तो वो भी हमें याद रखना है, श्री अरबिंदो ने अंग्रेजी में अनुवाद किया राष्ट्रगीत का। और आपको याद रखना है कि जो हमारा राष्ट्रगान है वो 1911 में कांग्रेस अधिवेशन में कलकत्ता में ही गाया गया और राष्ट्रगीत भी, भी कलकत्ता में ही गाया गया, लेकिन क्या है कि डेट अलग अलग है। वो 1911 की बात है और ये अठारह सौ छियानवे की बात है। तो हमें दोनों में अंतर याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात कर लेते हैं नंबर तेरह, भारत का राष्ट्रगीत वंदे मातरम किस ग्रंथ से संकलित है? यानी कि जो भारत का राष्ट्रगीत है वंदे मातरम वह किस ग्रंथ से लिया गया? तो इसका सही आंसर है नंबर डी, आनंद मठ। यानी कि हमारा जो राष्ट्रगीत है वंदे मातरम वो कहाँ से लिया गया? आनंद मठ से। याद रखना है, एक क्वेश्चन पूछा जाता है, कई बार रिपीट हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं नंबर चौदह, आकाशवाणी और दूरदर्शन के दैनिक कर्तव्य कार्यक्रमों की शुरुआत किससे होती है? देखिए कितने अच्छे अच्छे क्वेश्चन निकल कर आ रहे हैं। आकाशवाणी और दूरदर्शन में जो कार्यक्रम की शुरुआत होती है वह किससे होती है? राष्ट्रगान, राष्ट्रगीत, संतूर वादक, फिल्मी धुन। इसका सही आंसर है नंबर बी, राष्ट्रगीत। तो ये घुमा फिरा कर क्वेश्चन पूछने जाने लगे हैं क्योंकि प्रश्नों की प्रकृति बदल गई है, एग्जामिनेशन कंटिन्यू कठिन होते जा रहे हैं, तो ऐसे ही क्वेश्चन आएंगे। किससे होती है? राष्ट्रगीत से होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, नंबर पंद्रह हमारा क्वेश्चन है, सारनाथ स्थित राष्ट्रीय स्तंभ का कौन सा भाग राष्ट्रीय प्रतीक के रूप में लिया गया है? जो सारनाथ में स्थित राष्ट्रीय स्तंभ का कौन सा भाग हमारे राष्ट्रीय प्रतीक, सभी को पता है हमारा राष्ट्रीय प्रतीक क्या है, सारनाथ का अशोक का स्तंभ है, उसका कौन सा भाग लिया गया है?
तो इसका सही आंसर है नंबर ए, शीर्ष भाग। ठीक है, तो ये हमें याद रखना है कि शीर्ष भाग लिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात कर लेते हैं। नंबर सोलह हमारा क्वेश्चन है, भारत के राष्ट्रीय प्रतीक में निम्न में से कौन सा पशु दिखाई नहीं देती देता? जो भारत का राष्ट्रीय प्रतीक है सारनाथ का अशोक का स्तंभ। आपको पता है भारत का राष्ट्रीय प्रतीक है सारनाथ का अशोक का स्तंभ, उसमें कौन सा पशु दिखाई नहीं देता? चार ऑप्शन दिए गए हैं। तो इसका सही आंसर है नंबर डी, हिरण। तो हिरण हमें क्या है, दिखाई नहीं देता। देखिए आप लोगों को पता होना चाहिए कि इसमें टोटल चार तो एशियाई शेर होते हैं। जो हमारा अशोक का स्तंभ है उसमें क्या होते हैं, चार एशियाई शेर होते हैं। और इन चार शेरों के अलावा क्या होता है, एक होता है सांड, दूसरा होता है घोड़ा, तीसरा क्या होता है हाथी, और चौथा क्या, शेर। और शेरों की संख्या भी कितनी है, चार। ठीक है, तो चार पशु हमें दिखाई देते हैं, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है नंबर सत्रह, भारत के राष्ट्रीय चिन्हों में कितने शेर दिखाई देते हैं? जो भारत का राष्ट्रीय प्रतीक है उसमें कितने शेर, अभी मैं आपको बता चुका हूं कितने शेर दिखाई देते हैं। इसका सही आंसर है नंबर सी, तीन। देखिए कितने शेर दिखाई देते हैं, तीन। लेकिन यदि हम बात करें कि कुल शेरों की संख्या कितनी है तो कुल शेरों की संख्या चार है। लेकिन चार हमें क्यों नहीं दिखाई देते, क्योंकि एक कहाँ रहता है, पीछे की ओर, तो हमें यहाँ आजू का दिखता है और ये दिखता है और ये सामने का दिखता है, लेकिन इसके जो जस्ट पीछे वो हमें दिखाई नहीं देता। तो यहाँ पर पूछा गया है कि कितने शेर दिखाई देते हैं, तो तीन दिखाई देते हैं। रिसेंटली रेलवे के एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया था तो बच्चे चार क्लिक करके आ गए थे, लेकिन उसका सही आंसर था नंबर सी, तीन। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं नंबर अठारह क्वेश्चन है, भारत का राष्ट्रीय चिन्ह अशोक महान द्वारा द्वारा सारनाथ में स्थापित सिंह स्तंभ से लिया गया। इस राष्ट्रीय चिन्ह में मूल स्तंभ में कितने शेर हैं? देखिए वही पूछ लिया गया है कि टोटल कितने शेर हैं और कितने दिखाई देते हैं। अभी तक हमने देखा था पिछला क्वेश्चन कि उसमें तीन दिखाई देते हैं, अब पूछा गया कि कुल कितने हैं, तो इसका सही आंसर हो जाएगा नंबर डी चार। ठीक है, कुल की बात करें तो चार, दिखाई कितने देते हैं, तीन। नेक्स्ट क्वेश्चन है नंबर उन्नीस क्वेश्चन है, भारत के राष्ट्रीय संवत के रूप में किस संवत संवत को मान्यता दी गई है? जो भारत का राष्ट्रीय संवत है उसमें कौन से संवत को मान्यता दी गई है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा नंबर बी, शक संवत। तो हमें याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है नंबर बीसवा, शक संवत पर आधारित राष्ट्रीय पंचांग का प्रथम मास होता है। जो हमारा राष्ट्रीय संवत है शक संवत, अभी तो हम पढ़ चुके हैं, तो इस पर आधारित हमारा प्रथम महीना कौन सा होता है ये आपको बताना है।
तो इसका सही आंसर है नंबर ए चैत्र पहला महीना होता है, याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है नंबर इक्कीस, शक संवत पर आधारित राष्ट्रीय पंचांग का अंतिम मास यानी कि अंतिम महीना कौन सा कौन सा होता है? तो इसका सही आंसर है नंबर डी फाल्गुन। पहला महीना कौन सा होता है? चैत्र होता है और लास्ट कौन सा होता है? फाल्गुन होता है। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं नंबर बाईस क्वेश्चन है, भारत का राष्ट्रीय पशु क्या है? भारत का राष्ट्रीय पशु क्या है? इसका सही आंसर है नंबर सी बाघ। वेरी इजी है, सही आंसर हो जाएगा नंबर सी बाघ। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं नंबर तेईस है, बाघ के पूर्व भारत का राष्ट्रीय पशु क्या था? देखिए वर्तमान में जो है बाघ हमारा राष्ट्रीय पशु है, लेकिन पूछा जाता है कि इसके पहले हमारा राष्ट्रीय पशु क्या था? इसका सही आंसर है नंबर सी सिंह। ठीक है, तो जो हमारा वर्तमान में राष्ट्रीय पशु है वो है बाघ, लेकिन इसके पहले क्या था? शेर था। तो ये हमेशा कंफ्यूजन रहता है, यदि अभी भी पूछ ले कि भारत का राष्ट्रीय पशु क्या है तो कई बार लोग शेर लगा देते हैं, चीता लगा देते हैं, लेकिन वर्तमान में हमारा राष्ट्रीय पशु क्या है? बाघ है। और इसके पहले क्या था? सिंह यानी कि शेर। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं नंबर चौबीस क्वेश्चन की। तो हमारा नंबर चौबीस क्वेश्चन है, भारत का राष्ट्रीय पक्षी है, नेशनल बर्ड, भारत का राष्ट्रीय पक्षी पक्षी है नंबर ए मयूर, सभी को पता होगा इसके बारे में। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं नंबर पच्चीस, भारत का आदर्श वाक्य, वेरी इंपॉर्टेंट है, कई बार परीक्षा में पूछा गया है। भारत का आदर्श वाक्य क्या है? सत्यमेव जयते। और सत्यमेव जयते पूछा जाता है कि कहाँ से लिया गया, कौन से ग्रंथ से, तो मुंडक उपनिषद से ये लिया गया है, तो ये हमें याद रखना है। और दोस्तों इसी प्रकार के वीडियो देखने के लिए आपको हमारे चैनल को विजिट करना होगा और वीडियो को लाइक करें। यदि आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को जरूर लाइक करें। डिस्क्रिप्शन में मैं यहाँ पर लिंक दे दूंगा, वहाँ पर आपको बहुत सारे वीडियोस मिल जाएंगे, इंपॉर्टेंट वीडियो मिल जाएंगे, तो वहाँ से आप हमारे कई सारे वीडियो देख सकते हैं। तो दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन जरूर दबाएं, जिससे कि मैं कोई भी नया वीडियो डालता हूं तो उसका अपडेट सबसे पहले आपको मिल सके। Thank you दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।